नमस्कार। शेन वॉर्न, जो कि अब तक के सबसे महान क्रिकेटर्स में से एक हैं, उन्होंने एक चौंकाने वाला खुलासा किया था। उन्होंने खुलासा यह किया था कि पाकिस्तान के क्रिकेट कैप्टन उस ज़माने में जो होते थे, उन्होंने आके शेन वॉर्न को ऑफर दिया था दो Lakh Dollar का कि आप ख़राब परफॉर्मेंस करना और आपके साथ एक और आपके साथी प्लेयर ख़राब परफॉर्मेंस करेंगे, जिसके लिए हम आपको एक Lakh Dollar दे सकते हैं। ये बात जो आई है अभी शेन वॉर्न ने, शेन नाम की एक डॉक्यूमेंट्री बन रही है उसमें बोला है। उन्होंने ये भी बोला कि आ, ये ये आ, सलीम मलिक ने ये बात बोली थी, I need to see you, we can't lose, you don't understand what happens when we lose in Pakistan, our houses will get burnt, our families houses will get burnt down. मतलब उन्होंने ये बोला कि हाँ, आपको यह नहीं पता कि अगर हम पाकिस्तान में हार गए तो क्या होगा, हमारे घर जला दिए जाएंगे। अगर घर जलने का डर है तो आप क्रिकेट खेलते क्यों हैं, पाकिस्तान खेलता क्यों? क्या क्रिकेट मैच इतनी बड़ी चीज़ हो गई कि किसी का घर जला दिया जाए उसके लिए? पाकिस्तान में ऐसी ऐसी सूरत हाल आया क्यों, ऐसे सूरत हाल आई क्यों? इसलिए आई कि पाकिस्तान के मिनिस्टर, होम मिनिस्टर यानी कि इंटीरियर मिनिस्टर Shiekh Rasheed, वो एक पाकिस्तान की जीत को इस्लाम की फतेह बताते हैं। इस्लाम की फतेह है तो जो हार होगी वो इस्लाम की हार होगी, तो इस्लाम की हार, क्रिकेट मैच की हार टॉलरेट की जा सकती है, इस्लाम की हार थोड़ी टॉलरेट की जा सकती है, कौन करेगा? तो ऐसी सूरत हाल में ये मैचेस खेले जाते थे और आज भी खेले जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। कई बार अंडे पड़ते थे, कई बार कुछ होता था। ये ये, ये ऐसा माहौल, युद्ध वाला माहौल, हमले वाला माहौल, वॉर वाला माहौल, एक क्रिकेट मैच को बनाया किसने? इनके उन हुक्मरानों ने जिन्होंने सस्ती पब्लिसिटी लेने की कोशिश की इन मैचेस से। इनफैक्ट कभी-कभी ये ये उन्होंने बताया नहीं, सलीम मलिक वो मैच फिक्सिंग के लिए बैन हो गए थे और वो सबको पता है ये बात, बैन हो गए थे वो। आ, ये बात इनके इंटीरियर मिनिस्टर Shiekh Rasheed ने ये नहीं बात नहीं बताई कि ये जो इस्लाम की जीत थी, ये वाला मैच जो इंडिया पाकिस्तान का हुआ था वो मैच तो नहीं फिक्स था, वो मैच तो बिल्कुल क्लियर दिख रहा था, लेकिन ये वो ये बताना भूल गए कि कभी-कभी ये इस्लाम की जो जीत थी उनकी कभी-कभी खरीदी हुई भी होती, खरीदी होती है। कितनी बेशर्मी से उन्होंने इसको इस्लाम की जीत बता दिया। भाई इस्लाम की जीत खरीद के पैसे दो Lakh Dollar दे करके ली जाए, यानी कि इंडियन करेंसी में डेढ़ करोड़ रुपया मायने रखता है, बहुत बड़ी चीज़ होती है। आप इस्लाम की जीत खरीदने के लेवल पे आ चुके, तो अब आप कैसे कैसे मैचेस खेले जाएंगे? सलीम मलिक पे बैन लगा था, ये भी सबको पता था। इन्होंने इन्होंने शेन वॉर्न ने यह बोला कि उनको और टीम में दोनों को दोनों को ख़राब परफॉर्मेंस के लिए पैसा देने की बात हुई थी, लेकिन उन्होंने बोला कि हम ये मैच जीत के रहेंगे और तुम्हें हरा के रहेंगे। हालांकि वो मैच पाकिस्तान जीत गया था परफॉर्मेंस, क्योंकि उस मैच में परफॉर्मेंस अच्छी हो गई थी दो प्लेयर्स की, और मैच में जो ये जीते थे उसमें ये जो मैच पाकिस्तान तो जीता था, लेकिन इसमें इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया था। शेन वॉर्न ने बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। 2000 में सलीम मलिक को बैन किया गया था और उसके बाद सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर हैं ये शेन वॉर्न अब तक के। लेकिन ये इंसिडेंट जो है कराची का टेस्ट मैच था 1994 का, उस समय का है, चौथा दिन का मैच चल रहा था, तब आके बोला था। शेन वॉर्न ने आठ विकेट पे डेढ़ सौ रन देके आठ विकेट लिए थे, लेकिन इनफैक्ट सकलेन मुश्ताक और इंजामाउल हक की जो जोड़ी थी जिसने 57 रन बनाए थे उसकी वजह से ये मैच जीत गए थे, वरना ये मैच हारते दिख रहे थे, वो इसलिए ऑफर करने आए थे। अब बात यहाँ आती है, मैच की पूरी कहानी बता दी हर और कैसे पैसा दिया, ऑफर किया गया, ये बात कहानी बता दी, और किसने ऑफर किया उस पर बैन लगा, इस मैच पे नहीं, उसका अलग टीम्स के साथ मैच, जिम्बाब्वे के साथ मैच पे उसको बैन लगा। ये बात सबको पता है कि पाकिस्तानी टीम और पाकिस्तानी अंपायर कैसे काम करते हैं, ठीक है, और रिश्वत देने का काम और ये वो, ये ये रिकॉर्ड्स पे, मैं नहीं बोल रहा हूँ, रिकॉर्ड्स पे। जब रिकॉर्ड्स पे कोई टीम रिश्वत दे रही है, रिकॉर्ड्स पे कोई टीम पैसा दे करके मैच जीतने की बात करती है, उसके बाद आप उसे इस्लाम की जीत बताएं, ये कहाँ तक मुनासिब है? तो क्या इस्लाम की जीत या पाकिस्तान ऐसे ही जीत दिखाता है? क्या उसको पाकिस्तानी इलेक्शन, क्रिकेट मैच को पाकिस्तानी इलेक्शन समझ लिया है क्या आप लोगों ने? Shiekh Rasheed वो अपने कुछ टिकटॉकर्स के साथ फ़ोन पे बातचीत करते हैं, वो अलग चीज़ होती है। ये क्रिकेट मैच है, ये क्रिकेट है जिसको जिसको आईसीसी और बीसीसीआई करती है। इस मैच में हेरा फेरी करते हुए जो पकड़ा जाता है उसको उसको धर लिया जाता है, उसको उसको लाइफ टाइम बैन होता है। ऐसे इंडियन प्लेयर्स भी थे और दूसरे कंट्रीज़ के प्लेयर्स भी थे, लेकिन कभी भी किसी कंट्री ने उसे क्रिश्चियनिटी और हिंदुइज्म की जीत नहीं बताया। ये खरीदी हुई इस्लाम की जीत कब तक लेते रहेंगे? और इस्लाम की जीत बताया था जिस मैच पे, उससे पहले 12-14 मैच इंडिया जीत चुका था, कभी नहीं बोला कि इस्लाम हार गया। ये ये जो जो रिवलेशन है, यानी कि जो इन्होंने बोला है शेन वॉर्न ने, बहुत ही शर्मनाक है कि पैसा दिया जा रहा था पाकिस्तान की तरफ से ताकि उनके घर जलने से बच जाएं। क्या हालत है पाकिस्तान की, एक मैच हारने पे घर जला दिए जाते हैं और पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन या पाकिस्तान कुछ कर नहीं पाता है। पाकिस्तान ने क्या किया है?
इस अपने कंट्री को, जिसे बिल्कुल इस्लाम की जीत एक मैच को क्या बिल्कुल बर्बाद नहीं कर दिया है। ऐसी ऐसी फिल्म क्लिप्स आ रही हैं जिसमें हिंदुओं को विलन बताया जा रहा है और ऐसी फिल्म क्लिप्स आ रही हैं जिसमें सिखों को काफिर बताया जा रहा है, जल्लाद बताया जा रहा है। ऐसी वीडियो क्लिप्स हैं, ऐसी किताबों में पढ़ाया जा रहा है। ये क्या पढ़ा रहा है पाकिस्तान अपने बच्चों को? अपने बच्चों को अगर एक बताएगा कि सिख है तो ये जल्लाद है, पाकिस्तान की टेक्स्ट बुक्स में है, स्कूल की टेक्स्ट बुक्स में है, सरदार सिख को जल्लाद लिखा हुआ था। और तो ऐसी चीज़ें अगर बताई जाएंगी पाकिस्तान की तरफ से तो क्या बच्चों के दिमाग में बैठेगा और बच्चे क्या क्या सीखेंगे? आप हिंदू से हार गए, आप क्रिश्चियन से हार गए, आप सिख से हार गए, आपका घर जला दिया जाएगा। ये ये पिछले 40 साल में जो पाकिस्तान ने सीखा है ना, इसका खामियाजा पाकिस्तान को अगले 150 साल से कम तो नहीं भुगतना पड़ेगा। ऐसा तो बहुत क्लियर है कि उससे ज़्यादा भुगतना पड़ सकता है, उससे कम नहीं भुगतेगा। पाकिस्तान के साथ साथ ये जो ये जो टेक्स्ट बुक्स में पढ़ाया गया, उसके साथ साथ ये जो जो हमारे मिनिस्टर्स हैं, पाकिस्तान के जो मिनिस्टर्स हैं, जो सिखा रहे हैं, जो बोल रहे हैं, उससे ये और ज़्यादा और ज़्यादा नफ़रत अंदर घुसती है पाकिस्तान की सोसाइटी में कि हम किसी हिंदू से हार कैसे सकते हैं, हम किसी क्रिश्चियन से हार कैसे सकते हैं। इसीलिए यह ऑफ़र दिया गया था और इसीलिए सलीम मलिक बैन हुए थे। वैसे पैसा क्रिकेट में कई बार पकड़ा गया है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन ये तो अपने घर बचाने के लिए 2 Lakh Dollar दिए जा रहे हों तो एक शर्म की बात होती है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट क्या इतनी सक्षम नहीं है, क्या इतनी इतनी कैपेबल नहीं है कि अपने प्लेयर्स की घर बचा पाए? उनको पैसे दे के अपने घर बचवाने पड़ रहे हैं। इससे ज़्यादा कोई क्या क्या शर्मनाक हो सकता है किसी कंट्री के लिए। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।